Box pleat वाला uniform half skirt. Box pleat वाला यूनिफॉर्म Half Skirt के लिए नापों का गणन करना। Half Skirt एक ऐसा पोशाक है जो कमर से लटकता है। अक्सर यूनिफॉर्म के तौर पर लड़कियाँ पहनती हैं। बॉक्स प्लीट स्कर्ट न केवल एक अच्छा डिज़ाइन का प्रदर्शन करता है, बल्कि हालचाल के लिए काफ़ी जगह भी बनाता है। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप यूनिफॉर्म Half Skirt के विभिन्न भागों को पहचान पाएँगे। यूनिफॉर्म Half Skirt बनाने के लिए ज़रूरी मानक नाप पहचान पाएँगे। यूनिफॉर्म Half Skirt बनाने के लिए ज़रूरी गणन कर पाएँगे। यूनिफॉर्म Half Skirt साधारणतः कपड़े के एक ही टुकड़े से बनता है। Half Skirt की लंबाई कमर से घुटनों तक होगी। कमर के चारों ओर बॉक्स प्लीट होता है। कमर पट्टा, बेल्ट लूप्स और एडजस्टेबल हुक क्लोजर होता है। हमें हर एक भाग को गौर से देखना है, गणन करना है और सीम अंतर और पहनने की सहूलियत जोड़ना है, जिससे हम कपड़े पर ड्राफ्ट कर पाएँगे और कपड़ा काट पाएँगे। Half Skirt बनाने के लिए ज़रूरी मानक नाप है स्कर्ट की लंबाई, कमर का घेर। यहाँ स्कर्ट की लंबाई साढ़े सत्रह इंच और कमर का घेर 22 इंच है। चलिए स्कर्ट डिज़ाइन पर एक नज़र डालते हैं। यह Half Skirt के चारों ओर बॉक्स प्लीट होता है, कमर पट्टा, बेल्ट लूप्स और एडजस्टेबल हुक क्लोजर होता है। Half Skirt बनाने के लिए शरीर के नाप हैं स्कर्ट की लंबाई और कमर का घेर। स्कर्ट के बाईं बाजू पर कमर पट्टे की लंबाई को एक के ऊपर एक रखना ज़रूरी है और यहीं पर हुक क्लोजर भी है। इसके लिए हम कमर के घेर के 22 इंच 2 इंच ओवरलैप के लिए और 1 इंच सीम अंतर के लिए जोड़ेंगे। इससे हमें 25 इंच ड्राफ्टिंग के लिए लेने होंगे। Half Skirt के कमर पट्टे की अच्छी चौड़ाई डेढ़ इंच है। सिलने के लिए हमें इसे दुगना करना होगा और दोनों बाजू में इसमें सीम अंतर के लिए आधा इंच जोड़ना होगा। इससे कमर पट्टे के लिए कुल चार इंच ड्राफ्टिंग के लिए बनता है। चूँकि स्कर्ट पीस में चारों ओर बॉक्स प्लीट होते हैं और एक बॉक्स प्लीट को कपड़े के तीन स्तर लगते हैं, हमें कमर पट्टे की लंबाई ओवरलैप के साथ पर सीम अंतर के बिना, जो 24 इंच है, तिगुना करना होगा, जो बहत्तर इंच बनता है।
चूँकि ये बहुत लंबा है, हम इसे दो स्तरों में काटेंगे, यानी हम बहत्तर इंच को दो से विभागेंगे जो 36 इंच होता है और इसमें आधा इंच दोनों बाजू के लिए सीम अंतर जोड़ेंगे। इससे अंत में हमें सैंतीस इंच स्कर्ट के ड्राफ्टिंग के लिए मिलते हैं। कमर पट्टा और नीचे का हेम जोड़ने के लिए स्कर्ट लंबाई साढ़े सत्रह इंच में हमें सीम अंतर जोड़ना होगा। हम कमर रेखा पर आधा इंच और चार इंच नीचे के हेम में जोड़ेंगे। तो हमें ड्राफ्टिंग के लिए स्कर्ट की लंबाई 22 इंच मिलते हैं। हम चार बेल्ट लूप्स बनाएँगे जो आधा इंच से अधिक चौड़े होंगे। चूँकि वे चार स्तरों में मुड़े हैं, हमें उन्हें डेढ़ इंच चौड़े काटने होंगे। यह जानने के लिए कि लूप कितने लंबे हो, हम कमर पट्टे की फिनिश चौड़ाई जो डेढ़ इंच है उसमें डेढ़ इंच और जोड़ेंगे तो अब लंबाई तीन इंच होती है। एडजस्टेबल हुक क्लोजर के लिए हम मध्य में साढ़े तीन इंच लंबी और एक इंच चौड़ी पट्टी लेंगे और सवा दो इंच लंबी और पौना इंच चौड़ी दो छोटी पट्टियाँ लेंगे। इस पाठ में हमने Half Skirt बनाने के लिए उसके विभिन्न भागों को और मानक नापों के बारे में सीखा। समापन से पहले आइए मुख्य मुद्दों को देखेंगे। यूनिफॉर्म Half Skirt साधारणतः कपड़े के एक ही टुकड़े से बनता है और कमर के चारों ओर बॉक्स प्लीट, कमर पट्टा, बेल्ट लूप्स और एडजस्टेबल हुक क्लोजर होता है। Half Skirt बनाने के लिए ज़रूरी मानक नाप है स्कर्ट की लंबाई और कमर का घेर। हमें डिज़ाइन समझना होगा और सीम अंतर और पहनने की सहूलियत मानक नाप में जोड़ने होंगे और कुछ गणन करने होंगे जिससे हम कपड़े पर ड्राफ्ट कर सकेंगे। इसके साथ हम इस पाठ के अंत में पहुँच चुके हैं।